नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए आर्यभट्ट चैप्टर का आपका अनुवाद भाग दो लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अनुवाद भाग दो। आप लोग जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर देना। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स है जो आपको हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन दे रहा है। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन के साथ साथ मैग्नेट ब्रेन्स आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains इंग्लिश मीडियम और Magnet Brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री देता है। और जहां अभी पढ़ रहे हैं वो हिंदी मीडियम, हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को आप जल्दी से लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और एक बात ध्यान रखना कि मैग्नेट ब्रेन्स कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा। कैसे मिलेगी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तभी आपको मिलेगी। ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी वहां से कैसे आप तक पहुंचेंगे वो भी आपको जानकारी मिल जाएगी। ध्यान रखेंगे, भूलिएगा नहीं। चलिए क्लास पर चलेंगे। कक्षा आठवीं संस्कृत आर्यभटः चतुर्दशा पाठा अनुवाद भाग दो। हम लोग अनुवाद भाग दो को पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने देख लिया था कि आर्यभट्ट के द्वारा यह प्रतिपादित किया गया था, यह प्रतिपादन किया गया था कि वास्तविकता में क्या सूर्य स्थिर है, पृथ्वी चलती है। उन्होंने एक उदाहरण के माध्यम से हमें समझाया था। इसके पहली वाली क्लास में थोड़ा सा मैं वहां से आपको टच कर रहा हूं। उन्होंने बताया था कि जब हम किसी नौका पर बैठते हैं तो ऐसा महसूस करते हैं कि नौका हमारी स्थिर है और अन्यत्र जो हमारी वस्तुएं हैं वो सब चलायमान है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि हम लोग पृथ्वी पर स्थिर है ना, इसलिए हम पृथ्वी को स्थिर समझते हैं और बाकी सारी चीजों को गतिमान। तो ऐसा नहीं है, सूर्य हमारा स्थिर है और हम उसके साथ पृथ्वी में गतिमान हैं। ठीक, उसी के आगे हम लोग चलेंगे। पैराग्राफ नंबर तीन रहेगा जिसमें दिया हुआ है कि आर्यभट्टस्य योगदानम गणित ज्योतिषा संबद्ध वर्तते यत्र संख्यानाम आकलनम महत्वम आदधाति। आर्यभटः फलित ज्योतिष शास्त्रे न विश्वसिति स्म। गणितीय पद्धत्याः कृत्यम आकलनम आधृत्य एव तेन प्रतिपादितं यत् गृहे राहु केतु नामकौ दानवी नास्ति। कारणं यत्र तु सूर्य चंद्र पृथ्वी इति त्रीणि एव कारणानि। सूर्यं परितः भ्रामृन्त्यः भ्रम भ्रमन्त्याः पृथिव्याः चंद्रस्य परिक्रम आपथेन संयोगाद ग्रहणं भवति। यदा पृथिव्याः छायापातेन चन्द्रस्य प्रकाशः अवरुध्यते तदा चंद्रग्रहणं भवति। तथैव पृथ्वी सूर्ययो मध्ये समागतस्य चंद्रस्य छायापातेन सूर्यग्रहणं ग्रहणं दृश्यते। देखिए अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आर्यभट्ट जी के द्वारा क्या प्रतिपादित किया गया है। एक तो एक बार आपको रीड कर लेना है, रीड करने के बाद फिर हम लोग चलेंगे। उन्होंने कहा आर्यभट्ट के योगदान गणित ज्योतिष संबद्ध वर्तते। आर्यभट्ट के द्वारा जो योगदान दिए गए हैं, बहुत सारे योगदान दिए गए हैं। तो आर्यभट्ट ने योगदान गणित और ज्योतिष शास्त्र, गणित ज्योतिष शास्त्र से संबंधित दिया है। तत्र संख्यान आकलन महत्वम आददाति। उन्होंने संख्या के आकलन का महत्व भी बताया है कि संख्याओं का क्या महत्व होता है। आर्यभटः फल फलित ज्योतिष शास्त्र न विश्वसिति। आर्यभट्ट फलित ज्योतिष शास्त्र में विश्वास नहीं रखते थे। फलित ज्योतिष का मतलब जैसे मान के चलिए किसी ने बता दिया है जन्मांक देख करके आपका फल ये होगा, आपका ये होगा, ये ग्रह ये करता है, ये करता है, इस पर विश्वास नहीं रखते थे। ठीक, कौन? तो आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो वैज्ञानिक तरीके को मानते हैं, वो उसको नहीं मानते हैं। ऐसे ही आर्यभट्ट जी थे, वो भी नहीं मानते थे। तो फलित ज्योतिष शास्त्र न विश्वसिति, इसमें नहीं विश्वास करते थे। गणितीय पद्धति कृतम आकलनम आधृत्यम तेन प्रतिपादितम। उन्होंने गणितीय पद्धति, गणित की पद्धति के आधार पर आकलन किया और उसके आधार पर एवं मन ही तेन मन उनके द्वारा प्रतिपादित किया गया कि यद ग्रहणे राहु केतु नामकौ दानवी नास्ति। बोले जो ग्रह हैं, दो ग्रह हैं, बोले राहु और केतु, ठीक है ना। बोले जो दो ग्रह हैं उनको उन्होंने अपनी गणित पद्धति के आधार पर आकलन किया कि राहु और केतु जो दो ग्रह हैं उन दोनों ग्रहों, वह दोनों ग्रह दानव न अस्ति, मतलब राक्षस नहीं है, दोनों ग्रह दानव नहीं है। कारणम, बोले कारण क्या है? तो तत्र तु सूर्य चंद्र पृथ्वी इति त्रीणि एव कारणानि। बोले इसके कारण तो क्या है, तीन हैं, सूर्य चंद्र और पृथ्वी, तीनों लोग हैं, ठीक है। बोले इसका, इसके कारण तो तीन हैं, तीन कारण हैं। सूर्यम परितः भ्रमन्त्याः, ठीक, सूर्यम मतलब सूर्य के परितः माने चारों ओर, क्या है, भ्रमन्त्याः माने भ्रमण करती है कौन, बोले पृथ्वी। सूर्य का चक्कर लगाती है कौन, पृथ्वी। और चंद्र से परिक्रमा पाथेन संयोगाद, जब सूर्य का परिक्रमा करती है पृथ्वी और चंद्रमा का परिक्रमा पथेन, जो चंद्रमा परिक्रम करता है पथेन माने मार्ग में, आपथेन, और संयोगाद भ्रमणम भवति, ग्रहणम भवति, ठीक। तो संयोग से जब सूर्य का चक्कर पृथ्वी लगाती है तब रास्ते में चंद्रमा संयोग से आ जाता है, बीच में चंद्रमा आ जाता है, तो उससे क्या होता है, बोले ग्रहण होता है, ग्रहणम भवति। हम लोग कहते हैं ना, बोले आज सूर्य ग्रहण है, आज चंद्र ग्रहण है और बहुत वो है। तो हाँ, तो उनके द्वारा कहा गया कि जो ग्रहण होता है वो इस वजह से होता है कि सूर्य सूर्य का चक्कर पृथ्वी लगाती है और चंद्र रास्ते में चंद्रमा आ जाता है, इसलिए ग्रहण हो जाता है। यदा पृथिव्या छाया पातेन, और बोले जब पृथ्वी छाया पातेन, पृथ्वी की छाया पात से चंद्रस्य प्रकाशा अवरुद्धते, चंद्रमा का प्रकाश रुक जाता है। जब पृथ्वी चलती है और बीच में आ जाती है तो क्या हो जाता है, बोले चंद्रमा का प्रकाश अवरुद्धते माने रुक जाता है। तदा चंद्र ग्रहणम भवति, तब चंद्र ग्रहण होता है। चंद्रमा जब ऐसे आता है उसका प्रकाश, तो उससे क्या हो जाता है, बोले बीच में आ जाता है, इसलिए चंद्रमा का प्रकाश रुक जाता है, इसलिए चंद्र ग्रहण हो जाता है। तथैव बोले वैसे ही पृथ्वी सूर्य मध्य, बोले वैसे पृथ्वी और सूर्य के मध्य, जब पृथ्वी और सूर्य, सूर्य रहता है और पृथ्वी सूर्य चक्कर लगाती है तो उसके बीच में क्या आ जाता है, समागतस्य चंद्रस्य छाया पातेन, और उसके बीच में सम आगत्य माने आकर के चंद्रमा की छाया पातेन, छाया से ग्रहण, सूर्य ग्रहणम दृश्यते, उसके ग्रहण से फिर क्या होने लगता है, सूर्य ग्रहण मान लेते हैं हम लोग। तो बोले इस प्रकार से ग्रहण होता है कि पृथ्वी और सूर्य के बीच में, पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा के आ जाने से सूर्य ग्रहण होता है। और किसके, किसके, सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में जब क्या आ जाता है, वो सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण हो जाता है। चलिए, आर्यभट्टस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप है और योगदानम गणित ज्योतिषा में प्रथमा का एक वचन संबद्धम वर्तते, वर्तते मतलब है, और यत्र का मतलब या ये यत्र का मतलब जहां, ठीक है ना, संख्या नाम, यत्र माने यहां, तत्र माने वहां, और आर्य संख्या नाम में षष्ठी का बहुवचन आकलनम महत्वम आदधाति, ठीक, तो यहाँ पर भी लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, आर्यभट्टा में प्रथमा का एक वचन, फलित ज्योतिष शास्त्र यहाँ सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप है। विश्वसिति इसम द्विवचना अस्ति स्ता शंति, ठीक, इसमें लंग लकार का रूप, गणितीय पद्धत्या तृतीया विभक्ति का एक वचन, पद्धति पद्धति पद्धत्या, ठीक, तो तृतीय विभक्ति का यहाँ एक वचन हमारा हो जाएगा। तृतीय विभक्ति का एक वचन पद्धत्या में हो गया, कृतम आकलनम आधृत, तो आकलनम अलग आधृत्य अलग हो जाएगा, तो यहाँ पर भी आ मिल जाएगा। तो यहाँ एव तेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन प्रतिपादितम यत ग्रहणे, तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। राहु केतु के नामकौ, तो यहाँ द्विवचनांत रूप है क्योंकि राहु और केतु दोनों दिए हुए हैं। दानवी ना अस्ति, ना प्लस अस्ति बराबर नास्ति, तो यहाँ पर भी हमारी दीर्घ संधि हो जाएगी। कारणम, कारणम तत्र तु, तत्र माने वहां, तु माने तो, सूर्य चंद्र पृथ्वी इति त्रीणी, तीन कारणानी में प्रथमा का बहुवचन एवं मतलब ही सूर्यम में द्वितीय परिता, अभिता परिता उभयता, इनके योग में द्वितीय विभक्ति। भ्रामंत्याह षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। पृथिव्याह में भी आपका षष्ठी विभक्ति का एक वचन, चंद्रस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, परिक्रमा परिक्रमा पथेन तृतीया विभक्ति का एक वचन, संयोगात में पंचमी विभक्ति का एक वचन, ग्रहणम में द्वितीया भवती लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप दिया हुआ है। यदा जब पृथिव्याः षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप है, छाया पातेन तृतीया विभक्ति का एक वचन रूप। चंद्रस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, प्रकाशा अवरुध्यते अवरुध्येते अवरुध्यन्ते, तो ये भी हमारा किसका क्या लगा हुआ है, किसका रूप, कर्मवाचकी क्रिया। चंद्र ग्रहणम भवति लट लकार प्रथम पुरुष, तथा प्लस एव बराबर तथैव, तो यहां वृद्धि संधि हो जाएगी, तथा प्लस एव, यहां पर बड़ा आ हो जाएगा और यहां ए हो जाएगा, दोनों को मिलाओगे तो क्या हो जाएगा, आ के बाद ए आने पर आई होता है, तो कैसे बनेगा, तथैव, तो ये आपकी यहां वृद्धि संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी, वृद्धि संधि। फिर इसके बाद सु पृथ्वी सूर्ययोः, तो यहाँ आपका द्विवचनांत रूप है षष्ठी विभक्ति का, बनता तो षष्ठी और सप्तमी दोनों में है, पृथ्वी और सूर्य के, तो के चिन्ह आ रहा है इसलिए षष्ठी का मानेंगे, मध्य में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, समागत्य सम प्लस आगत्य बराबर समागत्य, तो यहाँ दीर्घ संधि, और पूरे पद में देखो तो षष्ठी विभक्ति का एक वचन। चंद्रस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, छाया पातेन में भी फिर यहाँ पर आपका लगा हुआ है तृतीया विभक्ति का एक वचन। सूर्य ग्रहणम दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते दिया हुआ है, तो यहां पर भी आपका क्या हो जाएगा, कौन सी क्रिया हो जाएगी हमारी, कर्मवाचक की क्रिया हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे हम लोग शब्दार्थों पर। शब्दार्थ देख लीजिए, शब्दार्थ में क्या दिया है, संबद्धम संबद्ध संबंधित, यत्र का मतलब जहां, आकलनम का मतलब गणना, और आदधाति का मतलब होता है रखता है। विश्वसिति विश्वास रखता था, और प्रतिपादितम का मतलब प्रतिपादित किया, और त्रीणी का मतलब तीन, त्रीणी का मतलब तीन। भ्रामंत्या का मतलब घूमती हुई की, छाया पातेन मतलब छाया पड़ने से, समागत का मतलब आए हुए का, आधृत का मतलब आधार पर, दानवौ का मतलब दो राक्षस, और परिता का मतलब चारों ओर, संयोगात का मतलब संयोग होने से, अवरुध्यते का मतलब रुक जाता है, दृश्यते का मतलब दिखाई पड़ता है। ये शब्दार्थ देखिए, मैं आपको प्रत्येक पैराग्राफ के बाद शब्दार्थ देता हूं इसलिए ताकि आपको एक एक क्या मिल जाए, अर्थ जानने में बहुत सरलता मिल जाए। वैसे आप लोग देखेंगे आपके बुक में एक साथ पूरे शब्दार्थ दिए हुए हैं, मैं इनको बहुत अलग अलग करके प्रत्येक पैराग्राफ के अलग अलग आपको शब्दार्थ देते हैं, ध्यान रखोगे इस बात का, ठीक है ना। आप अच्छे से पढ़िएगा, कहीं भी कोई भी समस्या हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों तक शेयर जरूर आपको करना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सरल भावार्थ पर इसमें लिखा हुआ है, आर्यभट्ट का योगदान गणित ज्योतिष से संबंधित है, जहां पर संख्याओं की गणना का महत्व है और आर्यभट्ट फलित ज्योतिष शास्त्र में विश्वास नहीं रखते थे। गणित की पद्धति पर किए गए आकलन को आधार बनाकर ही उन्होंने प्रतिपादित किया था कि ग्रहण में राहु व केतु नामक राक्षस कारण नहीं है, वहां तो सूर्य, चंद्र और पृथ्वी ये तीन ही कारण हैं। सूर्य के चारों ओर घूमती हुई पृथ्वी का चंद्रमा के परिक्रमा पथ के साथ संयोग होने से ग्रहण होता है। जब पृथ्वी की छाया पड़ने से चंद्रमा चंद्रमा का प्रकाश रुक जाता है तब चंद्र ग्रहण होता है और उसी प्रकार पृथ्वी और सूर्य के मध्य आए हुए चंद्रमा की छाया पड़ने से ग्रहण दिखाई देता है। ठीक, इसीलिए हम लोग आज मानते हैं कि सूर्य ग्रहण होता है, बोले चंद्र ग्रहण होता है, उसका बोले कारण यही है। चौथे नंबर का हमारा पैराग्राफ क्या कहता है, ध्यान से आप देखिएगा। इस पैराग्राफ में उन्होंने दिया है कि समाजे, क्या दिया है, समाजे नूतनानां विचाराणां स्वीकारणे प्रायः सामान्य जना काठिन्यम अनुभवन्ति। भारतीय ज्योतिष शास्त्रे तथैव आर्यभट्टस्यापि विरोधः अभवत्। तस्य सिद्धान्ता उपेक्षिताः सः पंडितं पंडितं मान्यानाम् उपहासपात्रं जाता। पुनरपि तस्य दृष्टि कालातीत गामिनी दृष्टा। आधुनिकी आधुनिकैः वैज्ञानिकैः तस्मिन् तस्य च सिद्धान्ते समादराः प्रकटिताः। अस्मादैव कारणात् अस्माकं प्रथमो उपग्रहस्य नाम आर्यभट इति कृतम्। वस्तुतः भारतीयाः गणित परंपरायाः अथ च विज्ञान परंपरायाः असौ एकः शिखर पुरुषः आसीत्। चलिए अब यहाँ से देखें कि जो इन्होंने जब इन्होंने फल ज्योतिष शास्त्र का भी थोड़ा सा खंडन किया, ठीक है, तब ज्योतिष शास्त्र के विद्वानों ने भी इनको क्या है इस बात के लिए समझाया। लेकिन इसको स्वीकार कब किया गया? ये आधुनिक युग में जब वैज्ञानिक तकनीकी आई तब इस, इसको लोगों ने माना। लेकिन आज भी राहु और केतु की बात करें, शनि की बात करें, तो ये ग्रहों में क्यों नहीं आते, ये देव देवों में क्यों नहीं आते, राक्षस हैं राहु और केतु दानवों में क्यों नहीं आते, ऐसा लोगों का मानना है। लेकिन अगर शास्त्रों को उठाएंगे तो राहु और केतु क्या है, राक्षस प्रवृत्ति के ही थे। देखिए इसमें लिखा हुआ है समाजे माने समाज में, नूतना नाम मतलब नई नए, विचारा नाम माने विचारों की, ठीक, स्वीकरणे प्रायः स्वीकार किए गए, प्रायः सामान्य जना कठिन काठिन्यम अनुभवती। आज बात करें हम समाज में अनेक अनेक नई नई विचारधारा के लोग जन्म ले रहे हैं और हैं भी, ठीक। तो सामान्य लोग, जैसे सामान्य लोग हैं, काठिन्यम इसको कठिनता से स्वीकार करेंगे, सब लोग इसको स्वीकार नहीं करते। ज्योतिष शास्त्र वाले, संस्कृत और वेद शास्त्रों पर विश्वास करने वाले तो कभी आज भी इस चीज को नहीं मानते हैं कि राहु और केतु दानव नहीं है, ठीक है ना, सूर्य देव हैं, शनि देव है, इसको देव मानते हैं। शुक्राचार्य दानवों के गुरु थे, लेकिन कर्म उनके अच्छे थे, इसलिए उनको भी क्या है, ग्रहों की श्रेणी में रखा गया। फिर ध्यान रखें तो सामान्यतः काठिन्यम अनुभवती, सामान्य रूप से कठिनता अनुभव करते हैं, इसको लोग स्वीकार नहीं करते। तो भारतीय ज्योतिष शास्त्री तथैव आर्यभट्टस्यापि विरोधम अभवत। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में तथैव मन वैसे ही, ठीक है ना, जैसे बोले भारतीय ज्योतिष शास्त्र के द्वारा भी आर्यभट्टस्यापि, आर्यभट्ट का भी विरोधा अभवत, विरोध हुआ है। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में विरोध भी किया है और आज भी उनके सिद्धांतों को नहीं मान रहा। तस्य, तस्य माने उनके सिद्धांता अपेक्षिता, उनके सिद्धांतों की क्या है, अवहेलना की जा रही कि उन्होंने जो बोला है वो गलत है, भारतीय ज्योतिष शास्त्र नहीं मानता। सह, और वह पं, पंडितम अमन्या, अमन्या नाम उपहासम पात्रम जाता। और वो जो ज्ञानी पुरुष थे, पंडित का शब्द का मतलब यहाँ कोई ब्राह्मण विप्रषि नहीं है, यहाँ पर पंडित का मतलब है ज्ञानियों से। तो उन्होंने कहा आज भी जो ज्ञानी पुरुष हैं वो अमान्य रूप से इस इनकी इस बात को लेकर के उपहास के पात्र बन रहे हैं। पुनरपि बोल के पुनः भी, लेकिन दोबारा से भी तस्य दृष्टि कालातीता गामिनी दृष्टि, फिर धीरे धीरे समय गया, समय की गति है, कालचक्र की गति है, धीरे धीरे समय चला गया, कालातीत गामिनी दृष्टा, समय को देखते हुए फिर आधुनिक ही वैज्ञानिक, जो आधुनिक युग के वैज्ञानिक आए, आधुनिक युग के जो वैज्ञानिक आए और उन आधुनिक वैज्ञानिकों के द्वारा तस्मिन माने उनके, तस्य माने चा, उसके चा माने और, सिद्धांते माने सिद्धांतों में समादरम प्रकटिता, आदर के साथ उनको प्रकटित क्या किया, प्रकट किया। अस्मादेव कारणात् अस्माकम प्रथमो उपग्रह नाम आर्यभट्ट इति कृतम, इसी कारण से अस्माकम मतलब हमारा प्रथम जो सबसे पहला उपग्रह नाम उपग्रह बना वो आर्यभट्ट था। सबसे पहला उपग्रह कौन था? आर्यभट्ट हुआ। वास्तुता बोले वस्तुता भारतीय गणित परंपरा, वास्तव में भारतीयों की गणित परंपरा के अनुसार क्या है, अथ चा और विज्ञान परंपरा के अनुसार असौ एक शिखर पुरुष आसीत, आज भी वह क्या है, सबसे शिखर पुरुष माने जाते हैं। भारतीय और गणित परंपरा के विज्ञान परंपरा के आधार पर आर्यभट्ट सबसे शिखर के कौन माने जाते हैं, बोले पुरुष माने जाते हैं, सबसे शिखर पुरुष, चोटी पर नंबर एक के पुरुष माने जाते हैं। समाजे, समाजे में ध्यान रखना सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप है, नूतना नाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है। नूतना नाम में जैसे रामा नाम, कमला नाम, वैसे ही नूतना नाम। विचारा नाम में भी षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है और स्वीकरणे सप्तमी विभक्ति का एक वचन प्रायः माने सामान्य जनाः, प्रायः आज के लोग क्या कर रहे हैं, सामान्य जनाः प्रथमा का बहुवचन रूप दिया हुआ है। काठिन्य, काठिन्य अनुभवती, काठिन्य ठीक, कठिनता से अनुभव करते हैं, अनुभवंती, तो यहाँ पर भी आपका बहुवचनांत पद लगा हुआ है। भारतीय ज्योतिष शास्त्री पूरे में देखें तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन, तथैव में वृद्धि संधि जो अभी इसके पहले मैंने आपको बताया है। आर्यभट्टस्यापि, तो आर्यभट्टस्य अलग हो जाएगा, यपि अलग हो जाएगा, तो यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी। आर्य भट्टस्य, आर्यभटस्य प्लस अपि, यहाँ दीर्घ संधि, यहाँ का आ ले लीजिए और यहाँ का आ ले लीजिए, दोनों को मिलाएंगे बड़ा आ बन जाएगा। बनाएंगे तो यहाँ क्या बनेगा आपका, आर्य भट्टस्यापि, दीर्घ संधि हो जाएगी। ठीक है, विरोधा प्रथमा का अभवत, अभवताम अभवन, ये आपका लंग लकार का रूप लगा है। तस्य में षष्ठी विभक्ति सातम तेन तस्मै तस्मात् तस्य, षष्ठी का एक वचन, सिद्धांता में प्रथमा विभक्ति का बहुवचन, उपेक्षिता में भी प्रथमा विभक्ति का बहुवचन रूप लगा है। सामान्य वह पंडितम अमान्य नाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, उपहास पात्रम द्वितीय जाता, जन जा धातु से पुनरपि पुनः प्लस अपि, यहाँ विसर्ग संधि। ठीक, तस्य में षष्ठी का एक वचन, दृष्टि में प्रथमा का एक वचन, कालातीत काल प्लस अतिगामिनी, कालाति कालाति गामिनी, समय के गति को दृष्टा देख करके। ठीक, आधुनिक ही तृतीय विभक्ति का बहुवचन, जैसे रामई ही, वैज्ञानिक ही, यहाँ पर भी तृतीया का बहुवचन रूप। तस्मिन सातम तेन तस्मात् तस्य तस्मिन सप्तमी विभक्ति का एक वचन, तस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन। क्या मतलब और सिद्धांते, सिद्धांतः सिद्धांतौ सिद्धांते, ध्यान रखना बहुवचन, सम प्लस आदरः समादरः, प्रकटिता प्रकटित किया। अस्मात् प्लस एव अस्मादेव, व्यंजन संधि भी है, पंचमी का एक वचन। कारणात् में भी पंचमी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है। फिर अस्माकम षष्ठी विभक्ति का एक अस्मद का रूप लगा हुआ है। अहम कहाँ बनेगा, वयम अस्मान अस्माभि अस्मभ्यम अस्मभ्यम और अस्माकम अस्मासु। फिर प्रथमो उपग्रहस्य, प्रथम प्लस उपग्रह, प्रथम प्लस उपग्रहस्य, यहाँ गुण संधि, इसका आ हो जाएगा, इसका उ हो जाएगा, दोनों मिलाएंगे तो क्या बनेगा, ओ बन जाएगा। ओ की इसकी मात्रा लगाओगे तो क्या बनेगा, प्रथमो, प्रथमोपगृहस्य, षष्ठी विभक्ति का एक वचन पूरे वाक्य में लगा हुआ है, नाम आर्यभट्ट इति कृतम। फिर इसके बाद वस्तुता भारतीयायाः, तो यहां पर आपका षष्ठी विभक्ति का क्या लगा हुआ है, एक वचन हो। गणित परंपराया पराया, ठीक है, यहां षष्ठी विभक्ति का एक वचन। अथ चा विज्ञान परंपराया, यहां भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन। असौ दोनों, एका शिखर पुरुषासीत, एक ही शिखर पुरुष थे। शब्दार्थों को देखें, नूतना नाम मतलब नए, उपेक्षिता का मतलब उपेक्षित हुए, उपहास पात्र मतलब मजाक का पात्र बनाया, और प्रकटित का मतलब प्रकट किया गया। वस्तुतः माने वास्तव में, काठिन्यम का मतलब कठिनता को, कठिनता को। इसके बाद पंडितम मन्यानाम, स्वयं को पंडित मानने वालों, कलातीत गामिनी, समय को पार करने वाली, और अस्मादेव इसी से आशीत था, पुनरपि फिर से भी। चलिए भावार्थ देखें क्या कहा उन्होंने। समाज में नए विचारों को स्वीकार करने में प्रायः सामान्य लोग कठिनता का अनुभव करते हैं। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में उसकी उसी प्रकार आर्यभट्ट का विरोध हुआ, उनके सिद्धांतों की उपेक्षा की गई, वे अपने आप को विद्वान मानने वाले लोगों के मजाक का पात्र बने। ठीक है, मजाक के पात्र बने, फिर भी उनकी दृष्टि समय को लांघने वाली दृष्टि गोचर थी हुई, और आधुनिक वैज्ञानिकों ने उनके प्रति तथा उनके सिद्धांत के प्रति आदर प्रकट किया। इसी कारण से हज हमारे पहले उपग्रह का नाम आर्यभट्ट किया या रखा गया। वास्तव में भारतीय गणित परंपरा तथा विज्ञान परंपरा के वे एक शिखर पुरुष थे। वो क्या थे? एक शिखर पुरुष माने गए। आज की क्लास हमारी यहीं तक, और यहाँ पर हमारा होता है पाठ क्या पूर्ण। आपने आर्यभट्ट के बारे में जाना, आर्यभट्ट ने किस प्रकार से यहाँ पर चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के बारे में बताया, और जो हम लोग मानते थे कि पृथ्वी हमारी स्थिर है, सूर्य चलायमान है, तो उसके बारे में भी हम लोगों ने जाना कि सूर्य हमारा स्थिर है, पृथ्वी हमारी चलायमान है। इस प्रकार की बहुत सारी जानकारियां आप लोगों को इसमें पाठ में मिलती हैं, तो आप इनको भी संजो संजो करके रखा करिए, ठीक, क्योंकि परीक्षा में ऐसे फैक्ट बहुत आते हैं, ध्यान रखें। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो जल्दी से जल्दी लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। आप सभी को मालूम है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो 100% आपको फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains English medium और Magnet Brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है, और हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम आपको बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो फिर देर किस बात की है, जल्दी से जल्दी चैनल को करो सब्सक्राइब और वीडियो को करो लाइक। और मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड करा जाते हैं। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो उसकी जानकारी कैसे मिलेगी, तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स ये दो आइकन आपको मिलेंगे, इनकी संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। कैसे आप तक पहुंचेंगे वो भी आपको जानकारी वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखेंगे, यदि सोशल मीडिया से आप अन्यत्र जगह से भी आप एक्टिव रहते हैं तो जल्दी से जल्दी वहां सर्च करिएगा, जैसे WhatsApp group, Facebook, Insta, Telegram, Twitter आदि पर, तो Magnet Brains को सर्च करके आप वहां भी बेहतर से बेहतर वीडियोस प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे, भूलिएगा नहीं। फिर मिलेंगे अगली क्लास के साथ, बहुत जल्दी अभ्यास कार्य लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए बने रहिएगा Magnet Brains Hindi Medium के साथ। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।